Congratulations dear friends, I'm proud of you कि आज आपने one week, 21 days mirror work की inner growth की ये process में complete किया है successfully और I'm sure mirror आपका एक प्यारा दोस्त बन गया है जबी भी आपके मन में अभी भी कोई ऐसे critical thoughts आते है और आप अपने खुद के बारे में judgmental हो जाते है तब I know अब आपके पास आपका दोस्त mirror है जहां जाके आप again आपके खुद के बारे में positive affirmation बोलते हुए आप अपना confidence आप boost कर पाते है अपने आपको आप याद दिलवा पाते है कि आप सबसे favorite आप आपके है आप अपने आपको चाहना शुरू कर चुके है ये आप याद करवा पाते है बता पाते है so this is really very amazing and I am sure जितना आप mirror के सामने खड़े रहते हुए आप affirm करते जाते है self-talk को alter करते चले जाते है उतना ही आप और ज़्यादा confident बद्दे चले जाएंगे और आप जीवन में बहुती उत्तम परिणाम हासिल करते जाएंगे बहुत सारी ऐसी पुरानी मान्यताय है experience है ऐसी बहुत सारी self-talk और ऐसी tape है जो हम every day ये first week के अंदर हमने उसको निकालने की कोशिश करी है step by step layer by layer जैसे की हम एक brick को निकालते है और इसके बाद दूसरे layer को निकालते चले जाते है वैसे हम निकालते चले जाते है बहुत ही साल लगते है बहुत समय लगता है हमारी negative belief की ये बहुत ही thick wall बनने में बट आप every day process करते है journaling की और meditation करते है और firm करते है mirror work के through so आप देखेंगे step by step जैसे जैसे एक एक layer कम होता चला जाता है आशा का किरन और प्यार भरी आपके approach आपके खुद के लिए एक बहुत अच्छी एक नई दुनिया आपकी तरफ खुलती चली जाती है और आप उसको देखते चले जाते हैं महसूस भी करते चले जाते हैं yes or yes dear friends यह really beautiful process है and I'm sure आप यह बात को agree भी करते हैं और आप उसको experience भी कर रहे हैं और realize भी कर रहे हैं dear friends चलिए आज हम day seven के अंदर सीखते हैं कि आपने अभी तक जो you know you look at how far आप देखेंगे कितने आप seven days के अंदर कितने दूर तक आए है how much you have accomplished आपने अभी तक क्या accomplished किया है toward breaking free of your old beliefs and discovering future possibility तो आप अभी तक कितने दूर तक आए है और आपने क्या-क्या achieve किया है और अपनी limiting belief को तोड़ते हुए आपने नई possibilities के लिए क्या-क्या discover किया है वो आपने ये seven days के अंदर of course समझा होगा, सीखा होगा I know sometimes mirror work is very difficult initially और ये जितना आप comfortably और at ease करते जाएंगे उतने जल्दी से और आसान तरीके से आपको results मिलते जाएंगे आप अपनी limiting belief को निकालते चले जाएंगे So it's really very amazing but फिर भी हो सकता है कि if you know फिर भी ऐसा है कि if every now and then maybe you hear the voice of your inner critics फिर भी आपके ऐसे inner critics voice आ रहे है जो आपको constantly picking कर रहे है In this case आपके पास mirror तो है आपको क्या करना है आपका best friend mirror है वहाँ पे जाना है और जबी भी ऐसी self voice आपका जो inner voice है self critics की अवस्था में आ जाता है और आपको demotivate करता है low feel करवाता है So again what you learned आपको mirror के पास जाते हुए अपनी आँखों में गहराई से देखते हुए अपने आपको कहना है I am worth living and keep up the good work अपने आपको ये कहना है कि I am worth living and अच्छा काम करते रहो I am worth living let's affirm I celebrate this week of living myself with mirror work और ये भी अपने आपको कहो today especially let's affirm this together because we are celebrating this week I celebrate this week of loving myself खुद को प्यार करने का ये जो पूरा week है उसको मैं celebrate करता हूँ ये आपको you know mirror के साथ आपने जो activity करी loving yourself उसको आप celebrate कर रहे है तो just tell that and I now move into a new space of consciousness in which I am willing to see myself differently और अब मैं I now move into a new space of consciousness in which I am willing to see myself differently तो मैं एक ऐसी consciousness में space of consciousness में move होने के लिए तैयार हूँ कि जहां पे मैं अपने आपको अलग तरीके से देखने के लिए बिलकुल तैयार हूँ right so वैसे अपने आपको कहते रहना है and आज ये week को हम loving yourself के week को हम जब celebrate करते है तो आज हम mirror work में day 7 की जो exercise करनी है जो काम करना है वो ये है dear friends की stand in front of your mirror look into your eyes and say these affirmations again because this week is all about your loving yourself so just again tell yourself I love you अपना नाम देते हुए कहिए I really really love you and I am so proud of you for doing your mirror work मैं तुम्हे बहुँ चाहता हूँ मैं सच में सच में सच में तुम्हे बहुँ चाहता हूँ और तुमने ये जो mirror work की exercise कर रहे हूँ इसके लिए मैं तुम्हे आरे उपर proud करता हूँ I'm proud of you for doing this mirror work and fourth step repeat this affirmation 10 times adding your name यही affirmation को 10 times repeat करे each affirmation 10 times repeat करे अपना नाम add करते हुए I love you Dipali अपना नाम आपको अपना नाम बोलना है I really love you I love you Dipali आपका नाम यानि I really love you and I am so proud of you for doing your mirror work repeat this 10 times with your name point five look at your forehead and imagine that you are pressing a button there and ejecting a disk of your old beliefs and negative thoughts that has been playing in your head take your hand and imagine that you are pulling that disk off you know disk out of your head and throwing it away जो हमने काम किया था ये भी के अंदर अगें आपको अपने forehead के तरफ देखना है और जिस्ट imagine करना है कि आपको eject कर रहे है CD जिसके अंदर सारे आपके अभी तक के negative experience की self criticism के जितने भी thoughts है feelings experience है वो सब वो CD में लिखे हुए इसको eject कर रहे है और आप उसको बहार निकाल के throw कर रहे है just do that again and now look deeply in your eyes and imagine that you are making a new CD of positive affirmation और अब आप imagine करें कि आप एक नई positive affirmation की CD को record कर रहे है और जिसमें आप लिख रहे है I'm willing to let go मैं सब कुछ जाने देने के लिए तैयार हूँ let go यानि सारे पुरानी बाते जो पकड़ के रखी है जो हमें दुखी करती है demotivate करती है I'm willing to let go my past I'm willing to let go I am worth living I am perfect just the way I am and start loving yourself अभी भी कुछ बाकी रह गया है तो push करे and record करे अच्छी सी आपकी एक disc बनाए बहुत बहुत बहुतर गाना बनाए अपने जीवन का और अपने जीवन को redesign करे and celebrate करे यह first week mirror work का आज का journal work भी देख लेते हैं जिसमें आपको काम करना है point one, step one take out your journal and open it to the first exercise you did on a day one so अपने day one में जो first exercise करी है उसको आप open करे you know that open that the first exercise you did it read the feelings and the observation you've wrote down after your mirror work on day one आपने जो feelings and observation को लिखा था जो feelings and observation के बारे में जो आपने लिखा था उसको read करे and you wrote it जो आपने लिखा था day one में तो उसको आपको read करना है that is step two step three on a new page write down your feelings and observation after the first week of doing your mirror work आपने अब आपके अभी के feelings and observation एक week complete करने के बाद क्या हो रहे है आपके खुद के बारे में वो लिखने है आज कि अब आपको क्या feel हो रहा है आपके खुद के बारे में क्या आप अपने खुद के साथ प्यार you know you're falling in your own love आप खुद के अपने खुद के साथ प्यार करना शुरू कर चुके है so falling love with your own self one week what's your experience what's your observation आपका behavior क्या change हो रहा है आपने अपने negative thoughts को positive में turn कर रहे है और जबी भी self-criticism आपको again you know कही न कहीं pinch करता है तो आप क्या करते है उस वक्त positive affirmation बोलते है तो उससे क्या benefit होता है सारे observation लिखे are the exercising you know exercises getting easier क्या ये सारी exercises जो हम पहले करते थे अब वो easy होती चली जा रही है are you feeling more comfortable looking in the mirror अब आप mirror में देखते हुए exercise जो कर रहे है वो और ज्यादा आपको आसान लगती चली जा रही है ये सब कुछ आपको लिखना है that's very important please do that and that's a point number three is really very important now point four write down where you are having the most success with your mirror work write down where you are having the most difficulty आपको ये भी लिखना है के where you are having the most कहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा mirror वक्त में काम करते वक्त आपको success मिल रहा है और कहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा difficult हो रहा है right so ये भी आपको आज identify करके लखना है क्योंकि आगे इसके पर काम करना है eight week complete हो चुका है तो you need to find out के where you are having the most success with your mirror work कहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा success मिली है and कहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा difficulty feel हो रही है with mirror work activity and point number five create new affirmation to help you in those are you know are as where you are having blocks that's very important so create new affirmation आपको affirmation create करने है कहाँ पर कि जहां पर आपको लग रहा है कि अभी भी blocks है blocks यानि negative belief है negative limiting belief है जो self criticism जसको कहते है so अभी भी आपको जो लग रहा है वहाँ पर आपको affirmation create करने है create affirmation to help you in those are as where you are having blocks right so अभी भी जहाँ जहाँ पर भी negative blocks है you have a block somewhere तो वहां पर आपको नए affirmation create करने है, in short, one week के अंदर, blocks जतने भी identify कर पार है, जिसको negative belief या limiting belief, जो भी कहे, blocks कहे, उनको आपको identify करना है, और वहां पर affirmation create करने है, अभी भी कोई pop-up होके निकल के बाहर आ रहे है, और ये आपके subconscious mind के साथ का operation है, तो बहुत सारी चीज़े दी दीरे layer by layer निकलती चली जाएगी, एक layer के बाद दूसरे बहुत निकलेगा, और allow that, allow all these things, it's really very important, so आज का hard thought क्या है, journaling work के बाद जो आपको लिखना है, all my experience are right for me, याद रखेगा, हर इनसान के अपने साथ के जो experience हो रहे हैं, वो हमेशा सही होते हैं, हम एक सही speed के उपर, कहते हैं ना कि सही space में हम सब लोग चल रहे हैं, कोई late नहीं है, कोई गलत नहीं है, कोई सही नहीं है, कोई बहुत speed में नहीं है, सब अपनी जगा पर सही जा रहे ह जब हमारे जीवन में कोई एक दर्वाजे बंद होता है तो बाकी के बहुत सारे दर्वाजे खुल भी जाता है provided हमें हमेशा middle path को चूज करके जीवन में आगे बढ़ना चाहिए आप middle path में है यानि की दुख के समय बहुत ज़्यादा दुखी नहीं है और दुख यानि non-favorable situation में और खुशी के समय बहुत ज़्यादा खुश नहीं है middle path में दुख को भी पचाते हैं सुख को भी पचाते हैं और middle path में खड़े हैं तो आप कितने भी दरवाजे बंध हो या खुले आपको कोई ज्यादा पर्क ने पड़ेगा और आप हमेशा एक दरवाजा बंध हुआ तो बहुत सारे अनंत दरवाजे खुलते हैं नई जर्नी आप शुरू कर सकते हैं तो ये बात को ध्यान में लगत रखते हुए 21 days, 21 times आपको आज का hard thought भी लिखना है journal के अंदर, all my experiences are right for me, so accept करने हैं आपके सारे experience जो आपके लिए हमेशा सही है, God has a bigger plan, so understand that way and give this energy and write down and finally आज का meditation करना है description box में जो link है मेरी online school की वहाँ पे link पे click करे, sign up करें अभी भी नहीं किया है और वहाँ जाके, it's free, और वहाँ जाके आपको इंग्लिश हैं दिमराठी कुझाती जो भी language है, day 7 का meditation, वहाँ से choose करें उसको सुने, रात को सोने से पहले सुबह भी सुने और पूरे दिन में affirmation जितनी बार आप दोहरा सकते हैं वो जरूर से करें आज की meditation की theme है Spirit MI, और ये बहुत beautiful work है, आज का हमारा जो weak close हम कर रहे हैं उसके सिलसले में ये बहुत beautiful work है, so dear friends, I'm sure आप लोग बहुत कुछ अच्छा सीख रहे हैं, and आप अपनी life को transform कर रहे हैं, आपको ऐसा महसूस हो रहा है, और जब आपको सच में अच्छा लग र आपको कुछ सवाल है, तो पूछे, keep asking, keep learning, आप सीखते जाएं, पूछते जाएं, सीखते जाएं, keep growing, बढ़ते जाएं, and उसके बाद जब आप बढ़ रहे हैं, तो बांटते जाएं, और आपको हमारा efforts अच्छे लग रहे हैं, तो मेरी Google की link है, business link, dipali-life, वहां जाके मेरी profile को rate and review भी कर सकते हैं, thank you so much, कल एक नए theme के साथ मिलते हैं,